Hi everyone, welcome to First Investment and my name is Shivansh Bhasin. आज हम लोग बात करने वाले हैं कि कल कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड कर सकते हैं, निफ्टी बैंक निफ्टी का क्या सेटअप रह सकता है और किस तरीके से मार्केट परफॉर्म कर सकती है। एक इंपॉर्टेंट चीज़ और बताना चाहूँगा मैं आप लोगों को कि कल हम लोग दोबारा लाइव आ रहे हैं अपने यूट्यूब के अंदर अराउंड 8:40 AM पे। सो प्लीज़ बी रेडी अगर आप लोग इंटरेस्टेड है। वहाँ पर लाइव मार्केट एनालिसिस आप लोगों के साथ करी जाएगी, वहाँ पर कुछ सिखाया जाएगा आप लोगों को, तो वो आप लोगों के लिए एक रियल लाइफ टाइम एक्सपीरियंस रह सकता है। सो प्लीज़ आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं, हमारे को सब्सक्राइब कर सकते हैं कि जैसे वो आप लोगों को मैं वीडियो अपलोड करूँ या हम लोग लाइव आएँ तो आप लोगों को नोटिफिकेशन 8:40 AM तक मिल जाए। आप लोग इन बिटवीन भी ज्वाइन कर सकते हैं हम लोगों को, हम 10 टू 10:30 तक लाइव रहेंगे यूट्यूब के अंदर। ओके, सो ये चीज़ आप लोग अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं, उन्हें भी एक रियल लाइफ टाइम एक्सपीरियंस मिल जाएगा। जैसे सी एन बी सी आवाज़ जी बिजनेस है, मैं कोशिश करूंगा वैसा परफॉर्म करूं। एंड यस गाइस, मेरे पास ऑडियंस मतलब मेरे पास और पैनल्स नहीं है, बट uh, कोशिश कर रहा हूँ मैं थोड़े बहुत लोगों से बात कर रहा हूँ कि वो मेरे यूट्यूब पे आए एंड हम लोग कुछ पैनल क्रिएट करें कि थोड़े और यूट्यूबर्स एंड Instagram पे जिन लोगों को अच्छे से आता है या ट्विटर पे किन लोगों को अच्छे से आता है स्टॉक मार्केट टेक्निकल एनालिसिस, वो मेरे साथ जुड़े जूम मीटिंग पर, वो हम लोग लाइव सेशन आप लोगों के साथ करें। So please let me know on a comment section as well कि अगर ये अच्छा डिसीजन है और अगर आप लोग किसी लोगों को मना सकते हैं अपने थ्रू तो वो भी अच्छी बात है, मुझे बता सकते हैं आप लोग। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं कल कौन से स्टॉक्स बढ़िया परफॉर्म कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट चीज और गाइस, देखिए हर स्टॉक अच्छे से परफॉर्म नहीं कर सकता, कुछ स्टॉक्स अच्छे कर रहे होंगे, कुछ नहीं कर रहे होंगे, किसी दिन अच्छा होगा, किसी दिन हमें लॉस होगा। तो हर समय आप लोग ये बात मत सोचा करिए कि सर आपने ये स्टॉक दिया लॉस हो गया, आपकी कॉल्स अच्छी नहीं जा रही है। मैं रेगुलरली अगर आपको हफ्ते में 6 कॉल देता हूँ या 10 कॉल देता हूँ तो 10 में से हम देखते हैं 8 कॉल सही जाती हैं, 10 की 10 नहीं जा सकती हैं। ठीक है, सो आप लोगों को भी पेशेंस रहना पड़ेगा। एंड कुछ कॉल्स गाइस मैं Instagram पे भी प्रोवाइड करवाता हूँ, जहां पर ज़्यादातर अब Instagram की सारी कॉल्स हिट हो रही है। सो आप वहां पर जाके हमें ज़रूर फॉलो कर सकते हैं। एंड अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा जून का trading सेटअप को ज्वाइन नहीं करा, हम जो प्रोग्राम स्टार्ट कर रहे हैं, आप हमें नीचे दिए हुए गए नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो आप जैसा कि देख सकते हैं कि हम लोग अपने trading सेटअप पे आ चुके हैं एंड यहाँ पर जो सबसे पहले स्टॉक की मैं बात करने वाला हूँ वो है इन्फोसिस। इन्फोसिस पे आप लोग देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर दो सर्कल्स आप लोगों के लिए रख रखे हैं, या आप लोगों के लिए लर्निंग पर्पस के लिए भी है और अर्निंग भी आप लोग इस पर कर सकते हैं। सो, जो ग्रीन कलर का सर्कल है वो हमारे लिए रेजिस्टेंस की तरफ एक्ट करेगा, जो रेड कलर का होगा वो सपोर्ट होगा। ठीक है, तो आप लोग देख सकते हैं जो यहाँ पर आप लोग इस जोन पे देख रहे होंगे, येलो कलर के जोन पे, यहाँ पर आप देख सकते हैं मल्टीपल बार रेजिस्टेंस लिया, जब इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट आया इस लेवल से, that resistance become support, support, support and support, ठीक है। अब थोड़ा आगे आते हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये एक मैंने अपर रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करा हुआ है जो कि आप लोगों को पर्पल कलर से दिख रही होगी। ये एक रेजिस्टेंस की ट्रेंड लाइन है एंड ये ब्लैक कलर की ट्रेंड लाइन मैंने एक सपोर्ट की ड्रॉ करी हुई है। अब आप देख रहे हैं मल्टीपल रेजिस्टेंस की लाइन पे भी हम लोगों को रेजिस्टेंस फेस करने को मिल रहे हैं। अब आप देखेंगे कि बॉटम से, अपने एग्जैक्ट बॉटम से it's continuously making higher highs and higher lows, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, जब भी ये ऊपर जा रहा है तो एक रिट्रेसमेंट लेता है, फिर एक अपमूव देता है एंड फिर एक रिट्रेसमेंट लेता है, फिर एक अपमूव देता है। अब आप देखेंगे तो इसने यहाँ पर भी एक रिट्रेसमेंट दिया है, अब यहाँ से ये एक अपमूव देने की तैयारी कर रहा है। जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैंने अपने प्रीवियस लाइव स्ट्रीमिंग पे आप लोगों को आईटी सेक्टर के तीन स्टॉक्स बताए थे कि आप लोग होल्ड करके चल सकते हो, HCL Tech, Tech Mahindra and Mindtree. उन लोगों ने बहुत अच्छा परफॉर्म करा आज के दिन भी, और यहाँ पर आप लोग ये दो स्टॉक्स के अंदर भी आईटी सेक्टर के अंदर काम करते हुए चल सकते हो। पहला इन्फोसिस है, दूसरा आप लोगों के साथ मैं भी शेयर करता हूँ। तो यहाँ पर हम लोग डेफिनेटली एक बाइंग करके चल सकते हैं। यहाँ पर करना क्या है, करंट प्राइस की मैं बात करूँ तो वो ट्रेड कर रहा है थर्टीन सिक्सटी फोर रुपीज़ पे। आपको 1365.5 के ऊपर एक बाइंग बनानी है एंड ऑलमोस्ट 10 से 15 रुपए आप लोगों को इन्फोसिस का स्टॉक बहुत इजीली प्रोवाइड करवा सकता है। सो ये पूरी एनालिसिस आप लोगों के सामने मैंने शेयर करी हुई है, आप इसे एग्जैक्ट सेम ड्रॉ कर सकते हैं अपने ग्राफ, ग्राफ्स पे भी। So let's move to our next stock. Next stock जो हमारा है वो है टीसीएस। टीसीएस पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा कि ये एक ट्रायंगल पैटर्न के अंदर काम कर रहा है। आप देख रहे हैं ये एक ट्रायंगल पैटर्न के अंदर काम कर रहा है। Same goes with here as well, जो एक ग्रीन कलर का सर्कल है that act as a resistance and red circle act as a support. So ये एक ट्रायंगल पैटर्न है, एक रेजिस्टेंस लाइन जो कि पर्पल कलर की है, वहां पर हम लोगों को मल्टीपल हाइस पे एक रेजिस्टेंस देखने को मिला एंड बॉटम्स पे हम लोगों को सपोर्ट देखने को मिल रहा है। जब मैंने सारे लोस को कनेक्ट करा एंड सारे टॉप्स को कनेक्ट करा तो हम लोगों को एक ट्रायंगल पैटर्न दिखा एंड उसका एक ब्रेकआउट हम लोगों को देखने को मिला इस सेशन पे। आप देख रहे हैं ऑलमोस्ट 25 मई को, ये वन आवर का टाइम फ्रेम की बात कर रहा हूं मैं, वन आवर पे हम लोगों ने 25 मई को आज एक ब्रेकआउट देखा अराउंड 9:15 पे जब एक मार्केट ओपन हुई। यहां पर ब्रेकआउट देने के बाद ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद दोबारा नीचे आया। सो अगर आप लोग यहां पर देखेंगे this act as a resistance, ये एक रेजिस्टेंस की तरफ एक्ट कर रहा था। इसके बाद हम लोगों ने देखा जब रेजिस्टेंस का इस लेवल से एक ब्रेकआउट आया और ब्रेकआउट आने के बाद यहां पर इसने रीटेस्ट करा, आप देखेंगे so that retest become, just give me a second, That retest become support. आपको देखने को मिल रहा है ये एक सपोर्ट बन गया इसके लिए। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, ये एक जोन के अंदर काम कर रहा है। आप देख रहे हैं ऊपर जा रहा है, नीचे आ रहा है, ऊपर जा रहा है, ये एक जोन के अंदर काम कर रहा है। सो, अभी मैं टीसीएस की बात करूं तो ये करंट प्राइस है इसका 3118 का। हमें बाइंग कब करनी है? हमें बाइंग तभी करनी है जब ये 3123 के ऊपर जाएगा। 3123 के ऊपर हम लोग एक बाइंग कर सकते हैं और ये हम लोगों को 10 से 15 रुपए भी दे सकता है। अब गाइस इस पूरे वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को पांच स्टॉक्स जो बताऊंगा, उन पांचों स्टॉक्स को आप लोग तीन से चार दिन के पर्पस के लिए होल्ड करके रख सकते हैं। तीन से चार दिन के अंदर ये पांचों स्टॉक्स आप लोगों को बहुत बढ़िया रिटर्न दे सकते हैं। जो लेवल्स बता रहा हूं इसके ऊपर बाइंग करने के, अगर आप उसके ऊपर बाइंग करते हैं और तीन चार दिन के लिए होल्ड करते हैं तो आप लोगों को अच्छे टारगेट्स मिल सकते हैं। सो ये भी आप लोग 3123 के ऊपर बाय करके चल सकते हैं। कुछ इस तरीके की एनालिसिस आप लोगों के सामने प्रेजेंट होगी, आप लोग अपने ग्राफ्स पे इसको नोट कर सकते हैं या ड्रॉ कर सकते हैं। Let's move to our next stock. Next stock जो हमारा है वो है सन फार्मा। सन फार्मा मैं आप लोगों के साथ शेयर करना प्रेफर करूंगा। अगर आप यहां पर देखेंगे तो सन फार्मा में आप लोग यहाँ पर इजीली देख सकते हैं कि ये भी एक ट्रायंगल पैटर्न के अंदर काम कर रहा है। ट्रायंगल पैटर्न के अंदर काम कर रहा है। एक अपर साइड में जो भी मैंने हाइस को कनेक्ट कर रहा है that act as a resistance, और जो भी मैंने लोस को कनेक्ट करा है वो एक्ट कर रहा है एज अ सपोर्ट। यहां पर मैंने एक नई चीज और आप लोगों के सामने रखी है जो कि एक ये ब्लू कलर का जोन आपको देखने को मिल रहा है। ये ब्लू कलर का जोन हमें क्या बता रहा है कि इस ब्लू कलर के जोन के ऊपर जब भी कोई भी कैंडल जाती है तो एक शार्प अपमूव आती है, या फिर अगर इस जोन के नीचे कभी भी आती है कैंडल तो हम लोगों को एक फॉल देखने को मिलता है। Same goes with here and same goes with here. अब यहां पर आप देखेंगे एक तो ये एक ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट देने की तैयारी कर रहा है, यहाँ पर एक जो अपर रेजिस्टेंस लाइन है रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दे रहा है, एक ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट दे रहा है, प्लस इस जोन के ऊपर जाना स्टार्ट कर रहा है। सो तीन चीजें मिला रही हैं कि हमें सन फार्मा में एक बाइंग कर सकते हैं। क्या करंट लेवल पे बाइंग कर सकते हैं? नहीं, अभी ट्रेड कर रहे हैं सन फार्मा 696 रुपीस पे। हमें कब बाय करना है? हमें बाय करना है 697 के ऊपर। जैसे ही 697 के ऊपर ही जाएगा हम लोग एक बाइंग सेटअप जनरेट कर सकते हैं सन फार्मा के अंदर, और ये भी हम लोगों को अच्छे रिटर्न्स दे सकता है। आप देख सकते हैं ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट आएगा तो आप लोगों को ये भी 10 15 20 रुपए दो दिन के अंदर अंदर दे सकता है और वहां पर आप लोग अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। So let's move to our next stock. So next stock हमारा है Parag milk. Yes guys, Parag milk पे हम लोग अपनी एक बाइंग की सलाह आप लोगों को दे रहे हैं। इसको भी आप लोग पोजीशन होल्ड करके चल सकते हैं। आप लोगों को ग्राफ यहाँ पर सिमिलर लग रहे होंगे एंड इजी टू अंडरस्टैंड होंगे। जो आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे, जो पर्पल कलर की लाइन है जहां पर आप लोग ग्रीन कलर का सर्कल्स देख रहे हैं, that act as a resistance. जो रेड कलर की लाइन के साथ सर्कल्स हैं वो एक्ट एज अ सपोर्ट। तो ये एक चैनल के अंदर काम कर रहा है। आप लोगों को बहुत आराम से दिख रहा होगा कि ये एक चैनल के अंदर इजीली काम कर रहा है। चैनल का जब इसने एक ब्रेकआउट दिया, जब इसने चैनल का इधर ब्रेकआउट दिया, एक रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिया और उसके बाद नीचे आया, सो दैट नीचे आने के बाद दैट रेजिस्टेंस बिकम सपोर्ट।
बिकॉज अब यहाँ सपोर्ट लेके बाउंस करा है तो ये अब सपोर्ट बन चुका है। अब यहाँ पर एक बाइंग आ सकती है। अभी बात करें स्टॉक ट्रेड कर रहा है अराउंड अराउंड 145.40 पे। कितने पे ट्रेड कर रहा है? 145.40 पे ट्रेड कर रहा है। इसके टारगेट्स क्या हो सकते हैं? 163 से लेके 166 तक के। ये मैंने क्यों बताया, आप लोग ऊपर एक जोन देख रहे होंगे, ये एक सप्लाई जोन है। सप्लाई जोन को हम लोग रेजिस्टेंस भी कहते हैं। आप देख रहे होंगे जब एक शार्प फॉल आया, इधर एक बार पुल बैक लिया, पुल बैक लेने के बाद नीचे आया, यानी कि इधर हमें एक सप्लाई देखने को मिला। सेकेंड टाइम भी यहाँ पर एक सप्लाई हमें देखने को मिला इस स्टॉक के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर अगर स्टॉक पे एक बाइंग आती है इस लेवल पे, तो ये अराउंड इस जोन तक जा सकता है जो कि 160 से लेके 165 तक ट्रेडेबल है। अब अगर मैं परसेंटेज वाइज की बात करूं तो ये ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपको 10 से 15% का रिटर्न बहुत इजीली दे सकता है। आपका स्टॉप लॉस बहुत लिमिटेड है, आपका स्टॉप लॉस ऑलमोस्ट 5% का है, वन इस टू थ्री का आपको रिस्क टू रिवॉर्ड इसके अंदर मिल सकता है पराग मिल के अंदर। सो आई होप आप लोगों को ये एनालिसिस इजी लग रही होगी और आप लोगों ने यहाँ पर कुछ समझा भी होगा। So let's move to our next stock. So last stock की बात करते हैं जिसका स्टॉक का नाम है नवीन फ्लोरीन। नवीन फ्लोरीन पे भी हमारी बाय की सलाह है आप लोगों को, एंड ये एक स्विंग ट्रेड भी आप लोगों के लिए बन सकता है। वैसे जनरली जो मैंने सारे स्टॉक्स बताए हैं तो स्विंग ट्रेड ही है, अगर आप 2 से 3 पर्पस के लिए, दिन के पर्पस के लिए होल्ड करे हुए हैं। बट अगर आप इसके चार्ट्स के स्ट्रक्चर को समझेंगे सो आप लोगों को कंटिन्यूसली पता है कि स्टॉक एक कंटिन्यूस अप ट्रेंड के अंदर काम कर रहा है। सेकेंड चीज, आप लोगों को रेड कलर की लाइन दिख रही है विद उसके सर्कल्स दिख रहे हैं, तो that act as a support. ये देख रहे हैं एक सपोर्ट की तरफ काम कर रहा है। इसके अलावा आप देखेंगे यहां पर अगर आप लोग चेक करेंगे, देखिए ये जो पर्पल कलर की लाइन है और जो ग्रीन कलर के सर्कल्स हैं, that act as a resistance. मैं आप लोगों को कुछ सिखा भी रहा हूं तो आप लोगों की लर्निंग भी अच्छे से इंक्रीज होती रहेगी। जब इसका इसने इसने ब्रेकआउट दिया, एक रेजिस्टेंस का इसने ब्रेकआउट दिया और एक बार नीचे आके इसी लाइन को इसने रीटेस्ट करा, that act as a support, फिर ऊपर गया। तो यानी कि आप देख रहे हैं ना, ये एक चैनल के अंदर काम कर रहा है, एक क्लियर चैनल के अंदर ये काम करते हुए चल रहा है, ये देख सकते हैं। अब क्या करा इसने, चैनल का एक ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद एग्जैक्ट इस लेवल से ये एक बार नीचे आया। नीचे आने के बाद अगर आप देखेंगे तो इसने एक इस तरीके का सपोर्ट लिया, इसने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिया, यहां रेजिस्टेंस मिला, रीटेस्ट करा, सपोर्ट मिला, दोबारा ऊपर गया, दोबारा नीचे आया। सो यानी कि जो ये रेंज है, ये जो छोटी सी रेंज है, ये एक रेजिस्टेंस है क्योंकि बार बार नीचे आ रहा है इस लेवल पे। तो जब इसने इसका ब्रेकआउट दिया, इसने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दिया, स्टॉक ऊपर गया, ये इसका लाइफ टाइम हाई है। उसके बाद स्टॉक नीचे आया, नीचे आने के बाद आप देख रहे हैं जो पहले रेजिस्टेंस होता था जोन, वो उसके लिए अब सपोर्ट बन चुका है। आप देख रहे हैं कम से कम लगातार 10 कैंडल्स इसी रेंज पे कंसोलिडेट करी और आज के trading सेशन के अंदर हम लोगों ने एक ब्रेकआउट देखा इस पर्टिकुलर स्टॉक पे। क्या आप लोग बाय कर सकते हैं? डेफिनेटली स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं। स्टॉक का करंट प्राइस है नवीन फ्लोरीन का 3287 का। आप लोग 3292 के ऊपर एक बाइंग बना सकते हैं, पांच रुपए ऊपर एक बाइंग बना सकते हैं। इसके टारगेट्स हैं 3650 रुपीस के, 3600 टू 3650 रुपीस के टारगेट्स हैं, जो आप लोगों को अगर मैं परसेंटेज वाइज में दिखाता हूं तो अच्छे खासे हैं। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 10% का रिटर्न है जो नवीन फ्लोरिन आपको दिखा सकता है। सो ये भी एक स्विंग ट्रेड है, पांचों हैं बट आप लोग सब पे ट्रेड करके चल सकते हैं। अब बात करते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी की। आई होप आप लोगों को जो मैं ये एनालिसिस करवा रहा हूँ, ये जो मैं आप लोगों को इस तरीके से प्रेजेंट कर रहा हूँ चार्ट्स, आप लोगों को अंडरस्टैंडेबल होंगे, इजी लैंग्वेज में समझ में आ रहा होगा। सो गाइस, अगर आप लोगों को ये अच्छा लग रहा है जो मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ, so please like this particular video और हम लोगों को कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कि मैं नेक्स्ट कमिंग वीडियोस भी इस तरीके से ही आप लोगों को प्रेजेंट करते हुए समझाऊँ। ठीक है, let's move to Nifty and bank Nifty analysis. Nifty पे चेक करते हैं, 15 मिनट का टाइम फ्रेम ही ओपन करेंगे। इस पे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर आप लोग देख पा रहे हैं, सो निफ्टी क्या कर रहा है, निफ्टी एक रेंज के अंदर काम कर रहा है। ठीक है, निफ्टी बैंक निफ्टी पे हमें एनालिसिस की ज्यादा की नीड बिल्कुल भी नहीं है। सो निफ्टी आप देख रहे हैं एक रेंज के अंदर काम कर रहा है। मैंने आप लोगों को लाइव स्ट्रीमिंग पे और जो भी मेरी पर्टिकुलर प्रीवियस वीडियोस रही हैं, मैंने आपको बोला every dip is a very good opportunity to buy index. तो यहाँ पर आज जो डिप मिली है, इस डिप में हम लोगों को बाय करना था। आप लोग अभी भी बाय कर सकते हैं। कल अगर कोई डिप मिलती है तो एक्यूमुलेट करिए निफ्टी बैंक निफ्टी को। एक within a couple of days एक क्लियर ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहा है इंडेक्स के अंदर। सो अभी करंट प्राइस है 15,218 रुपीस। आप लोग 15,250 के ऊपर एक फ्रेश बाय पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं। जो मेरे टारगेट्स होंगे वो लाइफ टाइम हाई के होंगे 15,400 टू 15,500 रुपीस के। ठीक है, अब सर अगर नीचे आ रहा होता है तो क्या करें? अगर नीचे आ रहा होता है तो आप लोग ऊपर के टॉप की कॉल को शॉर्ट कर सकते हैं, बट जनरली आप लोग वहां पर प्रॉफिट बुकिंग कर लेना। ठीक है, प्रॉफिट बुकिंग स्टार्ट करते रहना, ज्यादा नीचे नहीं जाएगा, मार्केट रिकवर दोबारा कर जाएगी। ठीक है, अब बात करते हैं बैंक निफ्टी की। तो बैंक निफ्टी ने अभी तक एक ब्रेकआउट नहीं दिया जिस तरीके से निफ्टी ने दिया हुआ है। सो मैंने आप लोगों को बहुत टाइम से बता रखा है कि अगर ये 35,080 या 90 के ऊपर जाएगा, सस्टेन करेगा तो ही हमें बाय करना है। कल भी देखेंगे, अगर मैं कल की बात करूं तो कल ऊपर गया था बट उसके बाद दोबारा नीचे आ गया था। आज उसी लेवल के ऊपर गैप अप भी खोला था बट दोबारा नीचे आ गया था। तो ये जो एक जोन है, ये वाला एक जोन दिख रहे हैं, इस जोन पे ये बार बार सस्टेन कर रहा है। सो हमें करना क्या है, हम लोग अभी करंट प्राइस की बात करें इंडेक्स की तो 34,700 है, जो एक रेजिस्टेंस है वो बहुत ऊपर है। तो क्या इस बीच पे हम लोग बाय करें या ना करें? कर सकते हो। अगर ये 34,800 के ऊपर जाता है, आप लोग एक फ्रेश पोजीशन बैंक निफ्टी पे बना सकते हैं। फर्स्ट टारगेट जो आप लोगों का होगा वो होगा 35,050 रुपीस का लेवल एंड सेकंड टारगेट होगा 35,150 रुपीस का लेवल। वहां पर आप लोग अपनी प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं बिकॉज वहां पर एक सप्लाई जोन है जहां से बार बार इंडेक्स नीचे आ सकता है। बट अगर इसका ब्रेकआउट दिया तो एक नई रैली दोबारा स्टार्ट हो सकती है बैंक निफ्टी के अंदर और ये 1000 से 1500 की मूवमेंट भी within a couple of days इजीली दे सकता है। So thank you so much guys for listening to this whole video and listening to me. अगर आप लोगों को हमारे सेटअप्स समझ में आ रहे हैं, पसंद आ रहे हैं, तो please subscribe to our channel. और मैं एक अनाउंसमेंट दोबारा कर दूं कि मैं लाइव आ रहा हूं कल गाइस आप लोगों के सामने 8:40 AM पे, सो प्लीज़ बी रेडी। और हमें Telegram पे फॉलो कर सकते हैं, मैं वहां पर अपडेट्स डाल दूंगा आप लोगों के लिए और, ठीक है। सो गाइस तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।